नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। मोहब्बत भी शराब के नशे जैसी है दोस्तों, करें तो मर जाएं और छोड़ें तो किधर जाएं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वक्त कम है, जितना दम है लगा दो। कुछ लोगों को मैं जगाती हूँ और कुछ लोगों को तुम जगा दो। लाइफ में कुछ खोना पड़े तो ये दो लाइंस जरूर याद रखना। पहला, जो खोया है उसका गम नहीं, और दूसरा, जो पाया है वो भी किसी से कम नहीं। स्वार्थ से रिश्ते बनाने की कितनी भी कोशिश करो, रिश्ते बनेंगे नहीं, और प्यार से बने रिश्ते तोड़ने की कितनी भी कोशिश करो, रिश्ते टूटेंगे नहीं। तुम सच बोल के किसी का दिल तोड़ देना, मगर झूठ बोल के किसी को खुशी मत देना। दोस्त और दुश्मन को कभी विश्वास दिलाने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि दुश्मन कभी यकीन नहीं करेगा और दोस्त और दोस्त कभी शक नहीं करेगा। तेरी किस्मत का लिखा तेरे से कोई ले नहीं सकता, अगर उसकी मेहर हो तो तुझे वो भी मिल जाएगा जो तेरा हो नहीं सकता। जिंदगी में बार बार सहारा नहीं मिलता, बार बार कोई प्यार से प्यारा नहीं मिलता। है जो पास उसे संभल के रखना, खोकर वो फिर कभी दोबारा नहीं मिलता। इसलिए आपके पास जो कुछ भी है उसके लिए भगवान का हर पल हमेशा शुक्रिया अदा करें। आत्मविश्वास के साथ आप आसमान चूम सकते हैं और आत्मविश्वास के बिना मामूली सी उपलब्धियां भी आपकी पकड़ से परे हैं। पहले खुद से कहो कि तुम क्या बनोगे और फिर वो करो जो तुम्हें करना है। जीवन में अनुभवों से सीखकर खुद को बदलने की जरूरत होती है। अगर हम बदलना बंद कर देते हैं तो एक ही जगह रुक जाते हैं। जो बदलते हैं वही आगे बढ़ते हैं। इसलिए आप भी हमेशा वक्त के साथ बदलना सीखिए ताकि आप हमेशा लेटेस्ट बने रहें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है, यानी कि लकी कलर पर्पल रहेगा और शुभ जो अंक है नंबर तीन रहेगा। आज का दिन आपको भाग्य का साथ मिलने वाला रहेगा और हाँ, कुछ ऐसी भी परिस्थितियां हो सकती हैं जिससे जो है आपके पक्ष में सारी बातें रहेंगी। कुछ ऐसे माहौल हो सकते हैं जो आपके लिए स्पेशली बने होंगे, यानी कि आज आपको बहुत ही सहयोग मिल सकते हैं, आपके सितारे आपके साथ रहेंगे, पक्ष में रहेंगे।
जो आप आज करना चाहते हैं, जो आप पाना चाह रहे थे, वो आज आपको बड़ी आसानी से मिल सकता है। आपको विपरीत परिस्थितियों में भी अपने लिए कुछ पॉजिटिविटी मिल सकती है। आज आपको आध्यात्मिक प्रगति करने के भी अच्छे अवसर मिल सकते हैं। आज आपका जो रुझान है धार्मिक क्षेत्रों में रहेगा। दान पुण्य की स्थितियां जो है बहुत ही बढ़िया रहेंगी अगर आपके लिए। अगर आप दान पुण्य करते हैं तो आपकी जो है हर चीज़ में आपको बहुत ही अच्छी सफलता ज़रूर मिलेगी। वहीं आज रुका हुआ या उधार दिया हुआ धन आपको वापस भी मिल सकता है। आर्थिक मामलों में अप्रत्याशित सफलता मिलने से मन बहुत खुश रहेगा। आपकी राशि में इंपॉर्टेंट ग्रहों की युति आपके व्यक्तित्व को प्रभावशाली बना रही है। आपकी पर्सनालिटी में बहुत ही निखार आएगा। आप अपने लुक्स को चेंज करने का भी मन बना सकते हैं। आज फोन पर या मित्रों के साथ अपना समय फिजूल मत कीजिएगा। फालतू की बातों में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। कभी-कभी जो है आपके अंदर अहम की भावना भी आ सकती है आज के दिन। इस पर आपको काम करना होगा, जिसकी वजह से कुछ संबंधों में तनाव की स्थितियां पैदा हो सकती हैं। बेहतर तो यही होगा कि आप जो है अपनी इस ऊर्जा को जो है पॉजिटिव रूप में उपयोग करें तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ ही आज आप सफलता के साथ आगे बढ़ने रहेंगे, स्थितियां बनी रहेंगी अच्छी वाली और कुछ कामों में आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। मन चाहे आपको जो है उत्साहित चीज़ें मिल सकती हैं। आपको आपको जो भी रिजल्ट चाहिए वैसा आपको मिलेगा, जिससे आप बहुत ही दिन भर में एक्साइटेड बने रहेंगे। इस समय आपका पूरा फोकस अपने पक्ष की परिस्थितियों का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाने की ओर रहेगा। आज किसी करीबी दोस्त या रिश्तेदार पर इतना भरोसा मत करें कि आपको बाद में कोई निराशा हाथ लग पड़ से। आप में से आज कुछ लोगों को जो है कोई बुरी खबर भी मिल सकती है, इसलिए ज़रा ध्यान रखें कि इस बात का। धार्मिक और आध्यात्मिक क्षेत्र में आपका रुझान भी बढ़ रहा है, जिसकी वजह से आपकी सोच बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हो रही है और आप बहुत ही जो है संतोषी हो रहे हैं। संतुलित हर एक चीज़ होती नज़र आएगी आपको। सभी कामों को आप योजनाबद्ध तरीके से क्रियान्वित करते चलिए, समय आपके जो है हाथ में ही रहेगा। कभी-कभी मन मर्जी और बहुत ही ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से आज आप धोखा भी खा सकते हैं। और धोखा याद रखिए आप किसी ऐरे गहरे से नहीं बल्कि आपको अपने से मिल सकता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। साथ ही किसी मित्र या फिर बाहरी व्यक्ति के साथ धन के लेन देन से रिलेटेड कोई बहस हो सकता है, इसलिए संतुलन आज आपको बनाकर रखना होगा, वरना चिंताएं भी बढ़ सकती हैं। बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो आज बिजनेस और करियर कहता है कि व्यक्तिगत जो कॉन्टैक्ट्स हैं आपके लिए कुछ लाभदायक स्थितियां बनाएंगे, इसलिए जो है लोगों के संपर्क में रहेगा। ज़मीन जायदाद से रिलेटेड कोई डील होने की संभावनाएं बन रही है। या तो आप ज़मीन वगैरह कोई खरीदेंगे या फिर आप सेल कर सकते हैं। साथ ही में पब्लिक डीलिंग में भी आज आपको बहुत ही फ़ायदा देखने को मिल सकता है।
दफ्तर का आपका जो माहौल है आज खुशनुमा बना रहेगा। जो आपके साथ काम करने वाले सहयोगी हैं, अधिकारी हैं, आपके काम में जो है वो संतुष्टि दिखला पाएंगे। बॉस की प्रसन्नता भी आज आपको हाथ लग सकती है। इसका जो है आज आपको भरपूर मात्रा में फ़ायदा उठा लेना चाहिए। वहीं पर आज व्यवसायिक गतिविधियों में अभी ज़्यादा सुधार होने की संभावना नहीं नज़र आ रही है। कई लोगों का ऐसा हो सकता है, लेकिन फिर भी काम में रुकावट नहीं आएगी, काम आपका चलता ही रहेगा। अपने महत्वपूर्ण निर्णयों को यानी फैसलों को पहले प्राथमिकता दें, जल्दी ही स्थितियां आपके लिए अनुकूल होती ही चली जाएंगी। साथ ही में करियर के लिहाज से दिन आपको सफलता दिलवाने वाला भी हो सकता है। आप अपनी टारगेट्स आसानी से कंप्लीट कर पाएंगे, डील्स को अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। साथ ही साथ में अगर जो लोगों जो लोग नई जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए आज गोल्डन चांस हो सकता है, यानी कि आज आपको नौकरी मिलने के जो आसार है 80% तक रहेंगे। आप जो है ज़रूर अप्लाई कीजिए, आपको ज़रूर नौकरी मिल जाएगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज की लव लाइफ कहती है कि आज जीवन साथी के साथ कोई तनाव वाली स्थितियां पैदा हो सकते हैं, इसलिए जो है आज आपको किस चीज़ का ध्यान रखना ही होगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना बेहद ज़रूरी है, बल्कि ये तो आपका दायित्व है, ये आपको भूमिका निभानी है। अविवाहित व्यक्तियों के लिए कोई अच्छा सा रिश्ता आने की संभावनाएं बन रही है और जल्दी ही आपकी शादी भी हो सकती है, ऐसे आसार आपके जो नक्षत्र हैं सितारे कह रहे हैं। इसी के साथ ही आज आपको नए रिश्तों की शुरुआत के लिए पहल करने की ज़रूरत है। अगर आपका जो पार्टनर है, जो आप जिसे आप प्रपोज करना चाहते हैं, वो पहल नहीं कर रहा तो आप क्यों ढील देते हैं? अरे आप कह दीजिए उनसे कि आपको उनसे मोहब्बत है। आज आपके जो प्रस्ताव है, प्रस्ताव आपके स्वीकारित हो सकते हैं, प्रपोजल स्वीकार किया जा सकता है। आज साथ ही भाई बहनों के साथ समय स्पेंड करिएगा, रिश्तों को और भी मजबूती प्रदान करेगा। इसी के साथ ही किसी शुभ समाचार के मिलने से परिवार का जो वातावरण है, माहौल है, वो काफ़ी खुशनुमा बन जाएगा, जिससे आपको भी बहुत ही खुशी और आनंद मिलेगा। ये बात की हमने लव लाइफ की और अब बात करेंगे आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो आज आपका स्वास्थ्य कहता है कि स्वास्थ्य आप में से बहुत लोगों का बढ़िया रहेगा। सिर्फ गर्मी के कारण आपको सिर दर्द या सिर का भारीपन या थकान जैसी चीज़ें आज आपको महसूस हो सकती है। आपके लिए समय जो बढ़िया है, सेहत को लेकर ज़्यादा समस्याएं नहीं आने वाली है। सिर दर्द तो जैसे मैंने अभी कहा कि होगा, साथ ही में इसे तनाव की शिकायत भी हो सकती है। गर्मी से बचाव करें, तरल पदार्थों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करें, जैसे कि लिक्विड चीज़ें ज़्यादा आप लीजिए और ठंडी तासीर वाली, तो उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है।
आज कईयों को घुटनों में दर्द की परेशानी हो सकती है। अगर जोड़ों में कोई पुरानी समस्या है तो विशेष रूप से आज आपको सावधानी भी बरतनी चाहिए तो बेटर रहेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय ये कहता है कि आज आपको जो है किसी मंदिर में जाकर जो है कोई चीज़ गुप्त रूप से चढ़ानी चाहिए। और हाँ, अगर आप कोई खाने पाने वाली चीज़ें, राशन का सामान अगर आप चढ़ाते हैं या फिर किसी को दान पुण्य में राशन की चीज़ें देते हैं तो और भी ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे, आपको दुआएं मिलेंगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।